हेलो दोस्तों, आपने यूट्यूब की सबसे शानदार और जानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। गाइस आज की वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खुशखबरी लेकर आ गया हूं, जो अभी अभी आपका UP CHO यानी कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर का पहले शिफ्ट का पेपर हुआ है। गाइस बहुत ही आसान ये पेपर आ गया, जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर आ गया है। तो गाइस अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब हो, क्योंकि गाइस जो भी मैं सवाल लेकर आया हूँ हंड्रेड परसेंट रियल सवाल है। देख लेते गाइस पहले शिफ्ट में क्या-क्या सवाल पूछे गए। तो दोस्तों अगर आप किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, तो गाइस नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएंगे, ठीक है। बेल को ऑल कर लेंगे ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। ज्वाइन कर लेंगे चैनल को, ठीक है, सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए। देख लेते हैं पहला सवाल क्या पूछा गया। पहला सवाल गाइस आपके सामने है, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस कंपनी को पंद्रह सितंबर से पहले नए आयकर फाइलिंग रिपोर्ट पोर्टल पर सभी गड़बड़ियों को ठीक करने का निर्देश दिया है? तो गाइज ये कौन सी कंपनी है? इन्फोसिस, यानी सी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते गाइज अगला सवाल। एक सवाल ये पूछा गया, निम्नलिखित में से किसने बारह परसेंट क्लब ऐप लॉन्च किया है? तो गाइज ये किया है किसने? फ़ोन पे। फ़ोन पे यानी सी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते गाइज अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, हाल ही में पहली व्यावसायिक उड़ान तेजू हवाई अड्डे पर उतरी, यह हवाई अड्डा किस राज्य में स्थित है? तो गाइज ये है आपका अरुणाचल प्रदेश में, यानी डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को लाइक कर लिया होगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा नीचे लाल कलर का बटन दबाकर। देख लेते अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, किस देश ने राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए जिम्मेदार ब्रिक्स उच्च प्रतिनिधियों की ग्यारहवीं बैठक की मेजबानी की? तो गाइस ये किसने की? ये की इंडिया ने, अपने प्यारे भारत ने। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, the incubation period of mumps, mumps का उष्यमान अवधि क्या है? उष्य उष्मायन अवधि क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा दो से चार हफ्ते, यानी सी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, वेरिसेला वैक्सीन, वेरिकाला वैक्सीन ये क्या है? तो गाइज ये है आपकी, क्या नाम है इसका, लाइव एटेन्यूएटेड वैक्सीन, यानी बी ऑप्शन। बी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल।
एक सवाल ये भी पूछा गया, the poisoning cause due to ingestion of food contaminated by living bacteria. तो गाइस इस ऑप्शन का राइट आंसर हो जाएगा केमिकल पॉइजनिंग, यानी रासायनिक विषाक्तता। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गाइस आगे बढ़ लेते हैं। दोस्तों जो भी सवाल मैं लेकर आया हूँ हंड्रेड परसेंट रियल सवाल है। देख लेते हैं अगला सवाल क्या पूछ लिया गया। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, the major cause of nutritional blindness in children. तो गाइस ये क्या है? जीरोथेल्मिया, यानी जीरोथेल्मिया ए ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछ लिया गया। एक सवाल ये भी पूछा गया, the equipment use to carry small quantity of vaccine. तो गाइस इसको क्या बोलते हो? जो वैक्सीन को ले जाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है उसको बोलते हैं वैक्सीन कैरियर, यानी सी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, the immunity the immunity an individual develops after acquiring an infection is called active immunity, यानी सक्रिय प्रतिरक्षा। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आप लोग वीडियो को लाइक कर रहे होंगे और चैनल को ज्वाइन कर रहे होंगे, ठीक है, कर लेंगे। ए और बी मिलकर एक कार्य को बीस दिन में पूरा करते हैं। ए और बी एक कार्य को मिलकर कितने दिन में पूरा करते हैं? बीस दिन में। कितने दिन में करते हैं? बीस दिन में। यदि ए अकेला इस कार्य को चौबीस दिन में पूरा करता है तो बी द्वारा कार्य पूरा करने के लिए आवश्यक दिनों की संख्या ज्ञात कीजिए। मतलब बी कितने दिनों, ए कितने दिनों में करता है? ये करता है चौबीस दिनों में। तो गाइज बी के द्वारा कितने दिन में कार्य पूरा किया जाए, इनका एलसीएम ले लो, लघुत्तम ले लो, तो लघुत्तम कितना हो जाएगा? एक सौ बीस। तो गाइज यहाँ से ए और बी की कैपेसिटी कितनी आ जाएगी? बीस से भाग करेंगे, बीस छिका एक सौ बीस, चौबीस से भाग करेंगे एक सौ बीस को, चौबीस पंजे एक सौ बीस। तो गाइज ए की वैल्यू आ गई पाँच, तो बी की वैल्यू कितनी हो गई इसके अकॉर्डिंग एक। तो गाइज यहाँ पर क्या निकालेंगे, तो बी कितने दिनों में करेगा, टोटल काम कितना है एक सौ बीस और बी की एफिशिएंसी है एक। तो गाइज टोटल एक एक सौ बीस दिन में आपका पूरा काम समाप्त हो जाएगा, यानी जो बच्चा डी ऑप्शन मार के आ गया इनका राइट आंसर चला गया। तो गाइज आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं।